दोस्तों स्वागत है आप सबका chatora point की फ़ूड रिव्यू वीडियो में।
भाई आज हम करने वाले हैं McDonald's के हंड्रेड रुपीज़ के अंदर जो पांच Burger आते हैं उनका कंपैरिजन, और सारे के सारे Burger हैं वेज Burger.
भाई इसमें से एक जो है McAloo Tikki, वो तो भाई हमने ट्राई कर रखा है। बाकी चार Burger की ना तो हमने अब तक कभी लुक देखी है, ना उनको भाई कभी टेस्ट किया है, है ना।
ट्राई किया बिल्कुल हाँ।
तो भाई इसको फटाफट ओपन करते हैं, आपको दिखाएंगे इनकी क्लोज लुक, टेस्ट करेंगे और आपको एंड में बताएंगे कि भाई हमें कौन सा वाला Burger ज़्यादा अच्छा लगा और भाई इनके प्राइस जो है हो सकता है शायद आपको साथ के साथ ही बताते हैं, है ना।
बिल्कुल।
सबसे पहले इसको ओपन करते हैं और भाई आपको दिखाते हैं इनकी क्लोज लुक कैसी है। तो भाई सबसे पहले भाई हम ओपन कर रहे हैं, ये है McAloo Tikki.
Tikki.
तो भाई ये जो है ना यार दोस्तों, आप सब ने जो है ना कभी ना कभी टेस्ट ज़रूर कर रखा होगा। और इसके अंदर तो भाई सिंपल जो है ना उन्होंने केचप लगा रखी होती है, टिक्की होती है, और भाई ये जो है अनियन के नाम पे ना मतलब <laughs> सिर्फ नाम कर रखा है कि भाई हम आपको प्याज दे रहे हैं।
अनियन देख,
मेरे ख्याल से सबसे महंगा,
सिंगल एटलीस्ट एक स्लाइस तो लगा सकते हैं यार अनियन की।
मेरे ख्याल से सबसे महंगा प्याज जो है ना वो इन्हीं को मिल रहा है, है ना।
<laughs> हाँ।
बाकी ये जो सॉस जो है ना इनकी यार पंकज, मतलब ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, इसका टेस्ट अच्छा है।
हम्म। टेस्ट अच्छा है बट यार जो अनियन में ना कंजूसी बहुत टॉप लेवल की है।
हाँ ये तो है। चलो जी नेक्स्ट देखते हैं। और इसका प्राइस क्या है पंकज?
फोर्टी रुपीज़ प्लस टैक्स।
ठीक है जी, ये है जी हमारा नेक्स्ट।
चटनी जिसका नाम वैसे चाट ट्विस्ट के नाम से आप ऑर्डर करोगे ना तब चाट ट्विस्ट है।
अच्छा ये इन्होंने वो टैग लगा के दिया है चटनी का, ठीक है।
हाँ। हम्म।
देखते हैं भाई इसकी लुक कैसी है। बन तो काफ़ी सॉफ्ट होता है इनका McDonald's वालों का, है ना।
हम्म।
अच्छा बन सेम है,
बन सेम है और प्राइस का कोई फ़र्क नहीं है ज़्यादा।
ओके। इसमें इन्होंने कुछ मेरे ख्याल से कुछ वो हरी चटनी लगा दी है, वो धनिया और मिर्च की जो है ना, हरी मिर्च की मेरे को थोड़ी सी महक आई है और पुदीने की,
यार ये हरी चटनी लगा दी है यार, पुदीने वगैरह की, और अनियन थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ गई हुई,
हाँ थोड़ी सी बढ़ गई। बाकी नीचे भाई कुछ भी नहीं है
हल्का सा वो टॉस कर रखा है बस बन को।
बिल्कुल।
और इसका प्राइस है forty two rupees plus tax, मतलब दो रुपये एक्स्ट्रा लेके चटनी और हल्का सा अनियन बढ़ा है।
बस चलो दो रुपये में उन्होंने यार पंकज थोड़ा सा प्याज तो बढ़ा दिया है यार।
हाँ थोड़ा सा इंडियन टेस्ट भी आ गया होगा और चटनी से।
हाँ ये तो है, बाकी तो टेस्ट में पता चलेगा।
हम्म।
नेक्स्ट कौन सा है भाई? ये है जी हमारा डोसा।
Dosa Masala Burger.
भाई साहब Burger के अंदर भी डोसा है, ये देखने वाली चीज़ है यार।
हम्म।
ओहो इसकी टिक्की भाई साहब ग्रीन कलर की है पंकज।
हाँ।
ओहो भाई ये बढ़िया लग रहा है यार मेरे को। ओहो भाई इसका तो एक तो यार बन जो है ना वो बहुत अच्छा है इसके अंदर।
वाह, इन्होंने तो भाई इसमें बर्गर क्लब की तरह बन यूज़ कर रखा है।
बिल्कुल भाई ऊपर लगे हुए हैं ब्लैक एंड वाइट जो जो तिल होते हैं ना वो लगा रखे हैं।
तिल।
और इसकी आलू टिक्की जो है ना भाई मुझे बहुत अच्छी लगी यार।
या चटनी थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ गई सुमित इसमें।
बिल्कुल भाई साहब जो ये लगा रखे ना पंकज,
ये क्या है अब, मेयोनीज है क्या है ये तो खाने में पता चलेगा।
ओ भाई इसका टेस्ट जो है ना मैं तेरे को क्या बताऊँ, सांभर की तरह लग रहा है।
हम्म।
चलो अच्छी बात है।
सही बता रहा हूँ। और पैटी भी बिल्कुल अलग है, आलू टिक्की जो है ना ग्रीन कलर की हो रखी है भाई, तो इसके अंदर मटर वगैरह मेरे को नज़र आ रहे हैं।
और पैटी अलग है। यार ये पता है ऐसा तो नहीं है डोसा मसाला जो हम डोसे मसाला डोसा खाते हैं वो वाली टिक्की हो।
मेरे को लग रहा है भाई, क्योंकि ना ये जो आलू जो है ना इन्होंने बिल्कुल जो डोसे के अंदर जो आलू की वो जो लगती है ना फीलिंग, बिल्कुल वैसा लग रहा है।
हम्म हाँ फीलिंग।
बाकी टेस्ट करेंगे भाई, जो चटनी टे, टेस्ट करी ना मैंने ज़रा सी, वो बहुत कमाल की लगी यार।
हम्म। चलो।
और इसका प्राइस क्या है ये बता।
इसका डोसा Burger का प्राइस है fifty nine rupees plus tax.
बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया लग रहा है ये तो। नेक्स्ट, तो भाई नेक्स्ट है हमारा Schezwan Veg burger.
Veg burger.
इसके ऊपर भाई उनके पास रैप नहीं था तो उन्होंने एस लिख दिया है, ये देख लो दोस्तों।
हम्म। और डबल स्टिकर लगा दे रहे कि पहचान रहे।
बिल्कुल भाई इसको खोलते हैं और इसमें भाई बन जो है वो तो बिल्कुल बेसिक वाला है जो McDonald's का होता है।
हम्म।
ओए होए होए, इसमें क्या यार शेजवान की बहुत ज़बरदस्त खुशबू आई है।
अनियन है और भाई शेजवान सॉस का वो आया है।
और भाई अनियन जो है यार, मतलब ये फिर बहुत कंजूसी करते हैं इसमें, शेप अलग है।
टिक्की की शेप अलग है, अब इसको स्क्वायर कह लो या रेक्टेंगल कह लो भैया।
हाँ मतलब ठीक है, अच्छी है और बहुत ज़बरदस्त फ्राई हो रखी है भाई। यह पनीर की तो नहीं है ये? नहीं, आलू की ही है भाई।
नहीं।
बहुत बढ़िया यार। इसका प्राइस क्या है पंकज?
इसका प्राइस है fifty nine rupees plus tax.
ठीक है जी, नेक्स्ट देखते हैं। तो जी ये है जी हमारा last McVeggie Burger.
Burger.
इसको ओपन करते हैं भाई क्योंकि इसका प्राइस थोड़ा सा ज़रा ज़्यादा है, हंड्रेड रुपीज़ के अंडर ही है ये भी। और बेस चेंज हो गया, वाइट तिल लगे हुए हैं इसके ऊपर।
Base change हो गया इसका।
और भाई ओके, तो थोड़ा सा अनियन है, लेटस लगा हुआ है, पत्ता गोभी जो होती है, है ना, बिल्कुल पत्ता गोभी यूज़ करी हुई है भाई, जो बंद गोभी जो हमारी होती है ना वो वाली है ये, नहीं वो नहीं है।
लेटस है। हम्म। पत्ती हाँ अच्छा लेटस नहीं है।
बाकी भाई आलू टिक्की का साइज़ जो है ना, मतलब वो बिल्कुल बन के बराबर है। ये तो McDonald's की खासियत है कि Burger के बिल्कुल इक्वल जो है ना, वो टिक्की का साइज़ बिल्कुल इक्वल होता है, बिल्कुल वो सारे ही होते हैं।
हम्म। और बेस को हल्का सा टॉस कर रखा है। हाँ।
हल्की सी मेयोनीज यूज़ करी हुई है, ये देख रहे हैं।
हम्म।
तो भाई टेस्ट करते हैं।
और इसका प्राइस है eighty four rupees plus tax.
तो हमने जो है ना प्राइस के हिसाब से लगा दिया, मतलब स्टार्टिंग से लेके एंड तक। इस साइड में सबसे सस्ता वाला, इस साइड में जो हंड्रेड रुपीज़ के सबसे महंगा वाला, ठीक है जी।
हम्म।
तो ये अब बारी है इनको टेस्ट करने की। और सबसे पहले भाई हमारा जो है मैक आलू टिक्की,
McAloo Tikki जो इनका ओल्ड is gold है।
मतलब हाँ ये तो यार इनका ऐसा Burger है जो मेरे ख्याल से इंडिया के हर बंदे ने जो है ना, मेरे ख्याल से दुनिया के हर बंदे ने एक बार ट्राई जरूर कर रखा होगा।
सही बात है। खा रखा होगा।
इस वाले Burger के अंदर ना सिर्फ और सिर्फ अगर कोई चीज़ अच्छी है तो वो है इनकी आलू टिक्की।
हम्म।
अदरवाइज़ जो है ना आपको इसके साथ कोल्ड ड्रिंक वगैरह की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है।
बहुत ज़्यादा ड्राई Burger है और थोड़ा सा सॉस का टेस्ट आता है।
बिल्कुल, प्याज हमने आपको दिखा दिया कि बिल्कुल नाम कर रखा है वेजिस के नाम पे, जबकि आराम से लगा सक
हम्म। एक सिंगल स्लाइस तो लग सकती है प्याज की भाई।
बिल्कुल। अब है जी ये वाला जो चटनी वाला भाई साहब, जो ग्रीन चटनी लगी हुई है, इसको टेस्ट करना है कि इसके अंदर जो है ना इन्होंने क्या चीज़ की आर एन डी कर रखी है भाई।
हम्म।
करें टेस्ट?
करें? हाँ।
चलो,
हम्म, वही है धनिया पुदीने वाली चटनी।
जो हम घर पे धनिया पुदीने की चटनी बनाते हैं वो है।
हम्म। अनियन थोड़ा सा ज़्यादा है।
एक चीज़ और है, इन्होंने धनिया पुदीने की चटनी को जो है ना वो इमली की जो चटनी हम जो घर में बनाते हैं ना उसके इस्तेमाल के अंदर, मतलब इमली की चटनी
खट्टी और मीठी को दोनों मिक्स करके कॉम्बिनेशन लगा रखा है।
कॉम्बिनेशन वैसा बना दिया।
हम्म।
पुराने जो हमारा जो ओल्ड is gold जिसको हम कह रहे हैं ना, अब उसमें इतना दम नहीं रहा है।
हम्म।
अगर आप दो रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर लोगे ना तो फिर भी आप बिल्कुल आपको अच्छा लगेगा।
हम्म। तो ये वाला अच्छा लगेगा आपको।
ये इसका टेस्ट थोड़ा सा उससे बेहतर है, थोड़ा क्या काफ़ी बेहतर है।
हम्म।
ये मुझे बहुत अच्छा लगा
अब नेक्स्ट कौन सा हमारा?
भाई। डोसा जिसको मैंने करना है ट्राई, मैं सच बता रहा हूँ, मैं इसको लास्ट रखना चाहता हूँ, लेकिन हम प्राइस के हिसाब से चल रहे हैं।
डोसा। हम्म।
चलो जी इसको करते हैं। टू गुड, बहुत ही बढ़िया।
बहुत बढ़िया। खाओगे ऐसे लगे ऐसे आप सांबर <laughs> खा रहे हो।
और जो आलू टिक्की है ना इनकी, उसका प्रॉपर टेस्ट जो आप Burger के, ओ सॉरी डोसे के अंदर जो आलू मसाला लगा होता है ना, हम्म।
हम्म। और बन का बेस जो है ना वो अलग है, इसमें वीट Burger यूज़ कर रखा है, वीट बेस है, ब्राउन है।
हम्म।
और जो टिक्की है उसमें थोड़ा थोड़ा सा स्पिनच वगैरह का टेस्ट आ रहा है।
बहुत बढ़िया। हल्के से मटर के दाने भी हैं, आलू है, प्याज का लच्छा महसूस हो रहा है, बहुत बढ़िया।
हम्म।
मतलब जैसे जो डोसे के अंदर जो मसाला तैयार होता है ना, आलू मसाला, भाई साहब बिल्कुल यार, ये तो मेरा छोड़ने का मन ही नहीं कर रहा, मैं एक बाइट तो और लूँगा।
अच्छा है। हम्म।
हम्म। मैं अगर आज के बाद McDonald's में Burger खाने के लिए जाऊंगा ना भाई,
ये वाला।
हंड्रेड परसेंट ये तो मेरी लिस्ट में रहेगा ही रहेगा।
और अगर मैं McAloo Tikki खाने के प्लान से जाऊंगा तो भैया मैं दो रुपये एक्स्ट्रा पे करके चटनी वाला लूंगा।
चलो जी नेक्स्ट कौन सा है पंकज?
Schezwan Veg Burger.
करें भाई टेस्ट?
हम्म चल।
चलो जी ठीक है,
सही है। शेजवान सॉस जो आप ट्राई करते हो ना, मोमोज वगैरह जो आजकल आ रहे हैं, वही वाला टेस्ट फील होगा।
ठीक है, अच्छा है। अगर मतलब कुछ नया करने के टेस्ट के मूड में जाते हो तो आप ये वाला Burger टेस्ट कर सकते हो,
हम्म। स्पाइसी खा सकते हो तो,
जिनको स्पाइसी पसंद है।
क्योंकि स्पाइसी है।
है। लास्ट कौन सा भाई?
ये है हमारा McVeggie Burger.
ला भाई ला, करे जी टेस्ट। इसके अंदर तो काफ़ी अच्छी जो है मेयोनीज वगैरह लगी हुई है, कैबेज है या लेटस है, ये तो भैया टेस्ट करने में पता चलेगा।
कैबेज है या लेटस है।
करे भाई टेस्ट?
चल।
चलो
यार ये शेजवान Burger खाने वाला ना बिल्कुल फीका सा लग रहा है ये।
बहुत बिल्कुल फीका लग रहा है वाकई में, मसालों का पता नहीं चल रहा, मेयोनेज़ का थोड़ा सा पता चला है, मेरे ख्याल से लेटस लगा हुआ है, मगर टेस्ट आ रहा है ना।
लेटस है। हाँ टिक्की में मटर वगैरह चीज़ें हैं।
बिल्कुल, मतलब अगर आपको लाइट मसाले में खाना है ना तो आप ये खा सकते हो, लेकिन मैं आपको सही बताऊं ओवरऑल एक्सपीरियंस में बताऊंगा <laughs> है ना, अभी नहीं बताने लगा।
हाँ।
तो ये पांचों Burger हमने खा लिया है, अब आपको बताते हैं कि हमारा ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा है। पंकज तेरे बेस्ट थ्री बता दे भाई।
भाई बेस्ट थ्री बताने से पहले एक और वीडियो का सजेशन देते हैं। हमने पांच ब्रांड के Burger का कंपैरिजन कर रखा है, जिसमें हम पांचों के पांचों ब्रांड के cheapest burger लेकर आए हुए हैं। आई बटन में लिंक दे देंगे और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे देंगे, वो ज़रूर देखना क्योंकि ना उसमें बहुत बड़ा कंपैरिजन है।
और एक हमने, हाँ।
जो हम ये cheapest burger खा रहे हैं उसमें एक बहुत टॉप का Burger है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ यार वो तो चीज़ ही अलग थी, वीडियो देखना मज़ा आ जाएगा।
<laughs> वो तो
बाकी भाई McDonald's का हमने मैक महाराजा भी टेस्ट कर रखा है, उसकी भी वीडियो जो है ना चैनल में पड़ी हुई है, उसका भी आई बटन लगा देंगे, है ना।
हम्म आई बटन लगा देंगे और काफ़ी सारे एक्सपेंसिव बर्गर्स कवर कर रखे हैं, सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे।
बिल्कुल, अब बता फटाफट तेरे बेस्ट थ्री इनमें से कौन से हैं?
भाई सबसे टॉप का Burger अगर मैं कहूँ तो मेरे को लगा डोसा,
नंबर वन मेरा भी,
दूसरा लगा शेजवान, तीसरा लगा चटनी।
ठीक है ठीक है भाई। मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए फर्स्ट पे ये है, सेकंड पे मैं इन दोनों को रखता हूँ, थर्ड मेरे लिए बिल्कुल भी नहीं है। मेरे लिए फर्स्ट और सेकंड पोजीशन है, थर्ड तो मैं बिल्कुल भी नहीं रखूंगा। और पंकज ये वाला Burger जो है ना एट्टी फोर रुपीज़ का, जो हमने ये वेज वाला, क्या नाम है इसका, McVeggie, तो भाई मैं इस वाले Burger को तो कभी भी जो है ना आगे नहीं खाने लगा जब तक कि वो ये नहीं कहते कि हमने इसमें कुछ एक्सपेरिमेंट कर लिया है, थोड़े से वेजेस बढ़ा दिए हैं।
हम्म इसका है McVeggie. मैं भी नहीं खाने लगा। हम्म क्योंकि यार अगर ये सबसे एक्सपेंसिव एट्टी फोर रुपीज़ अगर हम पे कर रहे हैं तो इसमें एक स्लाइस अनियन, एक स्लाइस टोमेटो वगैरह लग सकता है, कुछ भी बढ़ा दे।
बिल्कुल, कोई आजकल दुनिया भर की तो यार सॉस आती है, थाउजेंड है, ये है वो है, कुछ लगाओ भाई उसके अंदर खाने में मज़ा आए, कुछ वेजेस लगाओ, है ना।
हम्म म्योन बहुत फीका फीका सा लगा और ऊपर से ड्राई भी था।
बहुत बिल्कुल। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये आज की वीडियो अच्छी लगी होगी।
वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक करें।
दोनों ऑप्शन है भाई आपके पास, जो आपको पसंद आए वो कर सकते हो। इस वीडियो को भाई यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.